दोस्तों मेरा नाम है विशेक सिंग और इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ग्रेविटेशन के अनदर टॉपिक जिसका नाम है एक्सिलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी यार सब लोगों को पता होगा कि जो वेट होता है डब्ली इज इकोल टू होता है mg जिसमें यह होता है mass जो हर जगे पूरे universe में constant रहता है लेकिन जो g होती है वो vary करती है अलग-अलग planets के हिसाब से जैसे कि यहाँ पर अर्थ पर g की value होती है 9.8 मतलब जो weight होता है वो equal to होता है किसके gravitational force मतलब अगर अर्थ पर कोई भी weight है कोई भी object है उसका जो weight निकल के आएगा वो equal to होता है gravitational force मतलब जितना भी अर्थ उस पर खिचाओ डालती है वही चीज उसका निकल के आता है weight तो इस चीज में acceleration due to gravity यह जो है यह उसी चीज को basically relate करती है कि weight weight of object किसी भी object का weight is equal to किसके होगा gravitational force के किसके एक को लोगा gravitational force के ठीक है weight of object is equal to the gravitational force ठीक है अब कि weight of the object क्या होता है mg ठीक है मतलब mg और हमने पहले find out किया हुआ है कि f मतलब force is equal to g gravitational constant m1 mass of one object mass of second object at r square r means the distance between two masses यह यह चीज मैंने पहले वाले video में explain किया हुआ है तो आप अगर इस चीज को नहीं जाने तो आप इसको refer कर सकते हैं अब mg is equal to g m1 into m2 divided by r square तो इसलिए g अगर हम लोग यह consider करें कि m एक object है और दूसरा तो यहां पर क्या हो जाएगा अगर इस चीज को हम लोग m2 consider करें या फिर m1 की जिए हम लोग consider ऐसे भी कर सकते हैं mg is equal to g m1 को हम अगर लिख दें bigger mass मतलब m इसको consider करें m मतलब small mass divided by r square तो यह यह m cancel हो जाएगा तो finally g की value के आ जाएगे हमारे पास g m यह g gravity है मतलब small g और यह g capital G मतलब gravitational constant divided by r square यहां पर हो गया gravitational r चाहिए वाला यूज करें चाहिए वाला यह क्योंकि आगे जब हम लोग सीखेंगे तो r is equal to क्या हो जाता है यह capital r मतलब अगर यह हमारा earth है यह हमारा center point है earth का यह यहां से लेकिए यहां तक का distance इन्होंने consider किया r लेकिन अगर हमारा radius space में जाता है तो यहां पर height भी जूड़ जाती है ना यह वाला r basically हम लोग एसे यूज़ करेंगे r plus h मतलब the radius of earth plus height यहां पर space में भी circle बन जाएगा ना यह height के साथ यह height पर radius दूसरा होगा और earth के लिए radius r होगा तो आप इसको चाहे small r लिखे इस equation के लिए दोनों r valid हो जाती है तो g is equal to capital G into m divided by r square मैं आशा करता हूँ कि आपको वीडियो समझ में आ गया होगा अगर अभी भी आपके मन में कोई भी doubts या question है तो मुझे आप comment section में जरूर बताओ मैं आपको जरूर reply दूँगा ऐसे और वीडियो को देखते रहने के लिए प्लीज चैनल को subscribe कर लो और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ share भी करो अगर कोई वीडियो parts में है तो आप उसका next part जरूर देखे ताकि आपको पूरा का पूरा concept clear हो जाए that's it for this video be techy be religious and be educated guys